जय श्री कृष्ण। आज जानकारी लेकर आए इस विषय के ऊपर कि आखिर वो कौन कौन सी चीजें होती हैं जो आपने अपने घरों में देखी तो हैं, लेकिन आपको पता नहीं है कि वो किस तरीके से चमत्कारिक रूप से काम करती है। आपने कई बार देखा होगा घर के बाहर स्वास्तिक बने हुए, घर के मुख्य द्वार के आसपास शुभ लाभ लिखे हुए, स्वास्तिक के साथ साथ माता के चरण बने हुए देखे होंगे। पर आपके मन में विचार आया होगा कि भाई ये पता नहीं काम करते हैं या नहीं करते हैं, या फिर सिर्फ सजावट के लिए किया जाता है। मंदिर में घर के लोग त्रिशूल रखते हैं, झंडा लगाते हैं, इस प्रकार की जो चीजें घर में उपयोग करते हैं, पता नहीं इनका कुछ लाभ होता है कि नहीं होता है। तो आज इनके ही महत्व को हम आपको बताने जा रहे हैं कि इन चीजों का क्या महत्व होता है। देखिए, जो जानकारी हम आपको देंगे ये प्रमाणित होती है इस प्रकार से कि देवी शक्तियों के द्वारा जो चीजें बताई जाती हैं कि कौन सी चीज कैसे काम करती है, उसका कोई लाभ है कि नहीं है, वही हम आपको बताते हैं कि भाई ये कैसे काम करती है। हालांकि जो भी चीजें होती हैं, जो भी ज्ञान की बातें होती हैं, ये सारी चीजें आपको हमारे ग्रंथों में भी लिखी हुई मिल जाती है। वही चीजें देवी शक्तियां भी बताती हैं, अलग कुछ नहीं होता। शुरुआत करते हैं आपके घर के मुख्य द्वार की। तो हाँ, घर का मुख्य द्वार साफ सुथरा होना चाहिए। घर के मुख्य द्वार से प्रतिदिन सकारात्मक ऊर्जा प्रवेश करती है। ब्रह्म मुहूर्त में जब संचालन दोबारा शुरू होता है नए दिन का, तब सकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश करती है मुख्य द्वार से। मुख्य द्वार का साफ सुथरा होना बहुत जरूरी है। मुख्य द्वार पे जूते चप्पल नहीं होना चाहिए, अन्यथा जो सकारात्मक ऊर्जा अंदर आती है वो रुक जाती है। मतलब अगर आ रही है तो जूते चप्पल की वजह से रुक जाती है और सकारात्मक ऊर्जा का सीधा सीधा संबंध माता लक्ष्मी से होता है। इसके बाद जब आप घर के मुख्य द्वार के पास में आते हैं तो मुख्य द्वार के बाहर की ओर अगर आपने स्वास्तिक बनाए हुए हैं दोनों तरफ, तो ये स्वास्तिक से भी सकारात्मक ऊर्जा हमेशा बनती रहती है, जो ऊर्जा आपके घर में माता लक्ष्मी की कृपा बढ़ाती है। घर में माता लक्ष्मी के अष्ट लक्ष्मियों का वास होना चाहिए, जिसमें सभी प्रकार का धन, वाहन, पत्नी, सुख सभी कुछ शामिल होता है। इसके लिए आपको ये चिन्ह बनाने चाहिए, स्वास्तिक दोनों तरफ। घर के बाहर आपको शुभ लाभ लिखे ना लिखे कोई बात नहीं, लेकिन माता के पैर के चिन्ह बनाना चाहिए। हमने माता लक्ष्मी के जब व्रत चलते हैं तब कैसे तैयारी करना चाहिए वो हमने बताया है कि किस तरीके से मुख्य द्वार पर माता लक्ष्मी के चरण बनाने चाहिए। ये ऐसी जगह पे बनाओ जैसे कि बाहर के साइड एक तरफ जहां पे आपका पैर ना रखा है, दरवाजे के बीच में निकलने वाली जगह पे नहीं बनाना चाहिए, थोड़ा सा साइड में, कि भाई वो आपके जब आप पोछा लगाते हैं, साफ सफाई करते हैं तो हर सात दिन में वो मिट भी जाए, फिर अगले सात दिन में, अगले सा, जब सात दिन पूरे हो जाते हैं तो अगले सप्ताह में फिर से आप माता के चरण बना दो। इन चीजों से घर में सकारात्मक ऊर्जा आती है, माता लक्ष्मी का अंश आता है। ये प्रयोग करना ही चाहिए और ये लाभ देता है। तो इसीलिए इन चीजों को पहले के समय में दरवाजे पे उकेर दिया जाता था। स्वास्तिक बने हुए थे, होते थे, माता के चरण बने होते थे, विष्णु जी के चरण बने हुए होते थे, शंख बना हुआ होता था, सुदर्शन चक्र बने हुए होते थे। तो जितने भी पवित्र चिन्ह होते हैं, चाहे वो महल हो चाहे गांव के साधारण सा घर हो, उसके मुख्य द्वार पर ये चीजें, जो दरवाजा होता था उस पे दरवाजे में ही ये डिजाइन बना दी जाती थी, जिससे कि अलग से अगर कोई ना बना पाए तब भी ये चीजें हों। तो इन चीजों का बहुत महत्व होता है।
जब आप घर में प्रवेश कर जाते हैं, प्रवेश करने के बाद बात आती है आपके घर के मंदिर की। तो जब आप घर के मंदिर में प्रवेश करते हैं तो घर के मंदिर में उपस्थित देवी शक्तियों के लिए प्रतिदिन झाड़ू पोछा मंदिर में लगना चाहिए, प्रतिदिन दिया सुबह और शाम को जलना चाहिए। मंदिर में आपके झंडा लगा होना चाहिए, छोटा सा झंडा माता का घर में लगाओ, कुलदेवी के नाम का लगा लो। साथ में एक त्रिशूल रखो अपने मंदिर में, जो पीतल के त्रिशूल आते हैं उसको आप रखो कि अगर कोई भी उग्र शक्ति आपके घर की सुरक्षा करना चाहे या जो भी सिद्धि आपके घर में बनती है वो घर की सुरक्षा करना चाहे तो उनके पास भौतिक रूप से एक अस्त्र होना चाहिए, क्योंकि आपके घर की सुरक्षा, घर तो भौतिक होता है आपका, ये सूक्ष्म थोड़ी ना होता है आपका घर। तो आपके घर की सुरक्षा के लिए भौतिक वस्तु वहाँ पे त्रिशूल जैसी या तलवार रखते थे पहले के लोग, आप त्रिशूल रख सकते हो। छोटी सी तलवार रखते थे, अभी भी रखते हैं लोग, लेकिन पहले क्या असली रखते थे, आजकल छोटी सी नकली तलवार रखते हैं, बनी हुई रहती धातु की पर छोटी सी, जिसमें नोक नहीं होती, धार नहीं होती, तो रखते हैं। आप त्रिशूल रखो, सबसे उत्तम त्रिशूल होता है, तो त्रिशूल आप पीतल का रख सकते हो अपने घर के मंदिर में। इसके बाद हवन कुंड होना जरूरी है आपके घर के मंदिर में, जिससे आपको समय समय पे जब हवन करने का मन हो तो आपको याद आ जाए कि भाई हवन कुंड देख के कि भाई बहुत दिन हो गए हवन नहीं किया। ये चीजें होना ही चाहिए। घर के मंदिर में अंधेरा नहीं होना चाहिए कभी भी शाम के समय पे, जैसे कि रात्रि का समय है तो अंधेरा नहीं होना चाहिए, ये चीज का ध्यान रखो। घर का जो किचन होता है वहां पर आप लेटरिन बाथरूम से दूर बनाइए, लेटरिन बाथरूम अलग होना चाहिए, किचन अलग होना चाहिए। लेटरिन बाथरूम और किचन के बीच में खिड़की नहीं होना चाहिए, मतलब ऐसे कोई भी खिड़की ना हो या वेंटिलेशन ना हो जिससे लेटरिन बाथरूम की जो हवा होती है वो किचन में आए, ऐसा नहीं होना चाहिए। इससे सब कुछ गड़बड़ हो जाता है। इससे भोजन पाने वाले जो लोग होते हैं उनकी मानसिक स्थिति भी गड़बड़ होगी बार बार और आर्थिक स्थिति भी बिगड़ेगी बार बार। तो किचन अलग होना चाहिए, लेटरिन बाथरूम अलग होना चाहिए। इसीलिए दिशा का एक निर्देश दिया जाता था कि भाई कौन कौन सी दिशा में क्या होना चाहिए, जिससे आपको वो गलती कभी हो ना। ये बात बिल्कुल क्लियर रहे कि भाई किचन इधर होना चाहिए, लेटरिन बाथरूम इस दिशा में होना चाहिए, तो कभी उनका संबंध ही नहीं बनेगा। पर लोग क्या करते हैं कि किचन भी बना लिया और चिपका के लेटरिन बाथरूम बना दिया, बीच में एक एग्जॉस्ट दे दिया, अब लेटरिन बाथरूम की हवा किचन में जा रही है, उल्टा सिस्टम हो जाता है, जिससे कि बहुत नकारात्मक ऊर्जा घर में बनती है और जो भोजन रहता है वो सारा अपवित्र होता है। ऐसे किचन का भोजन अपवित्र होता है, वहां पे जो भी आप बना के खाते हो सब अपवित्र है, तो उससे फिर बल बुद्धि विद्या कुछ भी काम नहीं करेगा आपका, सब कुछ गड़बड़ हो जाएगी। तो इन चीजों का ध्यान रखें आप। अपने बेडरूम में जो आपका बिस्तर होता है उसकी जो चादर आप बिछाते हो, अपने बेडरूम की चादर हर सात दिन में बदल देना चाहिए। साथ में अपने बेडरूम में बाहर के लोगों को आने नहीं देना चाहिए। आपके जान पहचान के लोग आ सकते हैं, जैसे कि आपकी बहन है या आपकी सहेली है जो आपके बिल्कुल खासम खास है, ये लोग आ जा सकते हैं, पर अन्य कोई लोग जैसे अगर आते हैं तो उनको अपने बेडरूम तक ना जाने दें। इससे क्या होता है, इससे नकारात्मक ऊर्जा घर में प्रवेश करती है। इसमें कोई क्रिया विरिया का काम नहीं है, पर नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश करती है। जब बाहर के लोग आपके बेडरूम में जाते हैं और उनकी कैसी दृष्टि है, क्या सोच है, उससे फिर नजर लगने वाली बात होती है, घर में लड़ाई झगड़े होते हैं, तो लोगों को दूर रखें या फिर चादर बदल देते हैं अगर आप हर सात दिन में, और जब चादर बदलते हैं तो उस समय छींटे दें जल के, अपने बिस्तर पे भी जल के छींटे दें आप, जैसे घर में पवित्र जल के छींटे देते हैं तो बिस्तर पे भी दें, इससे नज़र दोष दूर होता है, लड़ाई झगड़े नहीं होते हैं। तो ये चीज़ आप करके रखें। अगर अपने घर में ये सारी चीज़ों का आप ध्यान रखते हो तो हमेशा सकारात्मक ऊर्जा घर में बनी रहेगी। आपको कभी ऐसा नहीं लगेगा कि आपका बेडरूम में आपको नकारात्मक अनुभव हो रहा है, या आपको अपने पूजा के रूम में अच्छा नहीं लग रहा है, या आपके घर में आपको आलस आ रहा है, या आपको कुछ नकारात्मक प्रभाव का अनुभव हो रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। ये आमतौर पे जो अपने आप नकारात्मक ऊर्जा बनती है उससे बचाव के उपाय हैं कि अगर ये चीज़ें आप करते हो तो घर में हमेशा पवित्रता बनी रहेगी। इन चीज़ों का ध्यान रखें कि भाई ये चीज़ें जरूर हो। एक बार जो कपड़े पहन लिए दोबारा धुल के ही पहनना चाहिए। कोई भी साधक या साधिका इस बात को ध्यान रखना कि एक बार जो कपड़े पहन लिए, भले ही आपने वो दो घंटे के लिए पहने हो, बिना धोए उनको दोबारा नहीं पहनना है। ये नहीं कि दो घंटे के लिए गए गए हैं तो पहन के चले गए, वहां से लौट के आए तो घिड़ी करके वापस रख दिया अलमारी में और अगली बार फिर पहन लिए, ऐसा नहीं करना। दो घंटे के लिए भी अगर आपने पहन लिए हैं तो अब उनको आप धोएंगे, धोने के बाद ही अगली बार पहनेंगे। अगर आप इस प्रकार से साफ सफाई से रहते हो और घर में इन चीज़ों का ध्यान रखते हो, कभी कोई नकारात्मक चीज़, नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में अपने आप नहीं पनपेगी और आपके घर में पवित्रता बनी रहेगी। तो इन चीज़ों में प्रभाव होता है, इनका असर होता है। तो ये थी जानकारी घर में कुछ छोटी-छोटी बातों की। अगर आप ध्यान रखते हो तो हमेशा अच्छा जीवन जियोगे और घर में लक्ष्मी की प्राप्ति होगी। जय श्री कृष्ण।